हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे एग्रीकल्चर इनकम और उसके ऊपर लगने वाली जो भी टैक्स या टैक्सेबिलिटी या उसके ऊपर ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, ये हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए जी, हमें पता है कि जैसे today agriculture play a vital role in India, Indian economy. Indian economy में एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा रोल रहता है और 50% इंडियाज वर्क फोर्स जो कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में है। क्या ये क्वेश्चन हमारे सामने खड़ा होता है कि क्या एग्रीकल्चर इनकम जो है टैक्सेबल रहती है, और अगर रहती है तो कितनी रहती है, अगर नहीं रहती तो क्या होता है, मतलब किस सेक्शन में क्या करेंगे, ये हम पूरी वीडियो में जानेंगे। तो चलिए जी, तो सबसे पहले देखते हैं what is the taxability of agriculture income in India. अगर आप इंडिया में आपकी एग्रीकल्चर लैंड है, अगर उससे आप इनकम कर रहे हो तो उस पर कितनी टैक्सेबिलिटी बनेगी। तो इसका सेक्शन है जी 10 और सब सेक्शन है आपका 1। तो any income derive from the agriculture land shall not be included total taxable income. ये बात हम बहुत सारी VIDEOS में डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी हम अलग-अलग फील्ड्स की इनकम को जो 5 हेड की इनकम बनाते हैं तो उसमें सभी तरह की इनकम जरूर रहती है, लेकिन एग्रीकल्चर इनकम जो है हम इंक्लूड नहीं करते। तो चलिए जी, हम कुछ क्वेश्चन अराइजेस करते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास ये है कि सबसे पहले what is an agriculture income in India, यानी एग्रीकल्चर इनकम जो इंडिया में है हम किसको मानते हैं। तो उसका सेक्शन है जी 2 और सब सेक्शन 1 ए है। तो इसमें देखिए जी किस किस चीज़ को हम एग्रीकल्चर इनकम मानते हैं। तो चलिए जी, एनी रेंट और revenue derive from the land situated in India agriculture purpose, यानी इंडिया में कोई हमारी लैंड है एग्रीकल्चर पर्पस के लिए हम उसे यूज़ कर रहे हैं और उस लैंड से हमें कोई रेवेन्यू या रेंट मिल रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, एग्रीकल्चर इनकम। तो चलिए जी next, any income derive from such land by agriculture operations, यानी हमारे पास कोई लैंड है जो कि एग्रीकल्चर पर्पस के लिए हम यूज़ कर रहे हैं, उस पर कुछ ना कुछ हम जो है आ, आ, हमने क्या किया है उस लैंड से कुछ ऑपरेशंस कर रहे हैं, तो उसमें से हमें कुछ ऐसे आ, कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं, कुछ चीज़ें ऐसी प्रोड्यूस कर रहे हैं जो कि मार्केट में आ, सेल, जिसकी मार्केट में सेल के लिए फिट है या सेल कर पा रहे हैं या उससे इनकम होती है, तो वो भी क्या होगी, एग्रीकल्चर इनकम होगी। ठीक है जी, नेक्स्ट बात करते हैं any income attribute to a farm house, यानी अभी फार्म हाउस या एग्रीकल्चर से रिलेटेड फार्म हाउस को भी इंक्लूड करेंगे। जैसे मान लीजिए फार्म हाउस या कोई नर्सरी, मतलब आपने एग्रीकल्चर लैंड पर इसका इस तरह का कुछ कर रखा है, तो उसमें से कोई भी सेपलिंग्स या सीडलिंग्स अगर आपको आप ग्रो कर रहे हो और उसकी मार्केट मार्केट में उसको सेल कर रहे हो तो उससे अगर कोई आपको इनकम होती है तो वो भी आपकी एग्रीकल्चर इनकम है जो मानी जाएगी। तो चलिए जी, how much agriculture income is exempt from income tax, यानी कितनी एग्रीकल्चर इनकम आपकी Income Tax एग्जम्प्टेड रहेगी, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए जी, complete tax rebate on agriculture income in these cases. तो सबसे पहले जो केस हम डिस्कस कर रहे हैं वो फुली के फुली एग्जम्प्टेड होंगे। तो कौन-कौन से केस हैं, सबसे पहले देखिए, अगर आपकी agriculture income, total agriculture income 5000 से कम है तो एग्जम्प्टेड है, अगर इससे ज़्यादा होगी तो उसको कैलकुलेट किया जाएगा। तो next, if the income from agriculture land is your only source of income, no other income, आपकी जो इनकम है कहीं और से नहीं हो रही, आप एग्रीकल्चर पर डिपेंड हैं, आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है जो वो एग्रीकल्चर है, तो उससे अगर आप इनकम कर रहे हो तो उसमें ये लिमिट मैटर नहीं करेगी। अगर आपका सोर्स ऑफ इनकम जो है एग्रीकल्चर है तो इसमें आपकी जो है टैक्स एग्जम्प्टेड रहेगा। तो उसके बाद next, where you have both agriculture income and other income, आपकी एग्रीकल्चर इनकम भी है और अदर इनकम भी है। तो इसमें एक बात ध्यान रखना कि अगर तो इसमें दो केस बनेंगे, एक तो हो जाएगा एग्रीकल्चर, देखो अदर इनकम आएगी तो वो तो टैक्सेबल रहेगी रहेगी अगर बेसिक लिमिट से ऊपर जाएगी। अगर एग्रीकल्चर इनकम भी की बात करें, एक केस ऐसा लेते हैं कि मान लीजिए एग्रीकल्चर इनकम 5000 से कम हो रही है तो ये तो इंक्लूडेड नहीं रहेगी। पहली बात तो ये क्लियर हो गई कि ये इंक्लूडेड नहीं रहेगी। तो अभी जो टैक्सेबल अगर अदर इनकम बेसिक लिमिट को क्रॉस करेगा तो वो टैक्सेबल रहेगी, अदरवाइज नहीं करेगा तो वो एग्जम्प्टेड लिमिट होगी। तो चलिए ये दूसरा केस सेम ऐसा करते हैं कि बट इन केस अगर मान लीजिए एग्रीकल्चर इनकम आपकी 5000 से ऊपर है और अदर सोर्सेज से भी आपको इनकम हो रही है, तो उसको उसकी हम टैक्स लाइबिलिटी कैसे बनाएंगे, उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो चलिए जी डिस्कस करते हैं इसमें। तो इसमें जो आपका रहेगा, सबसे पहले क्या करोगे, अगर दोनों तरफ से आपको इनकम हो रही है और एग्रीकल्चर की इनकम भी 5000 से ज़्यादा है, तो पहले तो हम क्या करेंगे, इन Income Tax जो है कंप्यूट करेंगे, जो भी इनकम, कौन सी इनकम पर, सबसे पहले जितनी एग्रीकल्चर इनकम है और जितनी आपकी अदर सोर्सेज से इनकम बन रही है दोनों का कर दो प्लस, तो बनेगी टोटल इनकम, और जो भी एग्रीगेट इनकम बनेगी उसका आप टैक्स बना दो। ठीक है जी, जो भी टैक्स रेट्स के अकॉर्डिंग जो आपका Income Tax बनेगा वो बना देंगे। उसके बाद दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में हम करेंगे compute income tax on sum of amount of basic exemptions limit, यानी जो तो एक तो एग्रीकल्चर इनकम सीधी सीधी उठा लो जितनी भी है एग्रीकल्चर इनकम आपने लेनी है, और दूसरा मान लीजिए बेसिक जो एग्जम्पशन लिमिट, मान लीजिए अदर सोर्सेज पर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट जो इंडिविजुअल हिंदू इंडिविजुअल फैमिली के लिए 5 लाख है, तो एग्रीकल्चर इनकम प्लस 5 लाख कर दो तो उस पर आप टैक्स बना दो। तो ये हो गया आपका दूसरा केस। यानी पहले में क्या था कि अदर सोर्सेज प्लस एग्रीकल्चर दोनों को प्लस कर दो और जो उस पर टैक्स बना दो, जो भी बनेगी उस पर टैक्स बनेगा। और दूसरे केस में क्या है, जो आपकी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है अदर सोर्स ऑफ इनकम की और एग्रीकल्चर इनकम दोनों प्लस कर दो, उसका टैक्स रेट जो भी टैक्स रेट्स के अकॉर्डिंग Income Tax बना दो। तो दो केस हमारे सामने आए, तो दो केस का हम क्या करेंगे आपस में माइनस, यानी फर्स्ट केस में से सेकंड वाला केस है जो माइनस करेंगे तो वो आपका जो बनेगा tax liability for the year. ठीक है जी, तो आगे चलते हैं treatment of agriculture land in capital gain. अगर एग्रीकल्चर लैंड की बात करें कैपिटल गेन में हम इसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं, तो सबसे पहले इसका सेक्शन याद रख लेना जी, 54 बी सेक्शन में कैपिटल गेन में हम एग्रीकल्चर लैंड को कैसे ट्रीटमेंट करते हैं। तो चलिए जी, सेक्शन 54 बी में एक रिलीफ मिलती है कैपिटल गेन की टैक्स पेयर को, जो कि क्या होता है, who sells his agriculture land and from the sale proceeds acquire, acquire another agriculture land. तो अभी देखिए, अगर मान लीजिए कोई टैक्स पेयर है तो उसमें वो एग्रीकल्चर लैंड अपनी सेल कर रहा है, बेच रहा है और उसकी जगह कोई दूसरी एग्रीकल्चर लैंड है जो खरीद रहा है, एक्वायर कर रहा है, तो इस केस में जो है, टैक्स पेयर को 54 बी सेक्शन के तहत जो है मतलब वो अपना क्लेम बेनिफिट कर सकता है। तो चलिए जी, उसके बाद देखते हैं ये कौन सा है, इसमें कंडीशंस क्या रहेंगी। सबसे पहले असेसी शुड बी इंडिविजुअल और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। इसकी पहली कंडीशन ये है कि असेसी इंडिविजुअल होना चाहिए या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली होना चाहिए। तो दूसरी कंडीशन क्या कहती है, asset transferred should be agriculture land. जो एसेट आपने बेचा है वो क्या होना चाहिए, एग्रीकल्चर लैंड होना चाहिए। वो लॉन्ग टर्म एसेट है या शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट है, ये कोई डिपेंड नहीं करता। इस, uh, जो चीज़ जरूरी है वो देखते हैं। It is important to now here that rural agriculture land और agriculture land in rural area is not a capital asset. यानी इसमें देखिए एसेट जो है ट्रांसफ़र किया गया, यानी एग्रीकल्चर लैंड बेची गई, ये कोई मैटर नहीं करता कि वो लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट है या शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट है। ये जरूरी, ये जानना जरूरी है कि वो रूरल एग्रीकल्चर लैंड है या एग्रीकल्चर लैंड जो कि रूरल एरिया में है, वो कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा अगर वो रूरल एरिया में एग्रीकल्चर लैंड है या रूरल एग्रीकल्चर लैंड जो कि कैपिटल एसेट नहीं होगा, तो वो उसको हम सीधा-सीधा एग्जम्प्ट कर देंगे फ्रॉम कैपिटल गेन से। तो चलिए जी next, agricultural land should be use by the individual और his parents और any member of Hindu undivided family for agriculture purpose at least for a period of 2 year immediately preceding the date of transfer. अभी ये चीज़ ध्यान देना, ये कंडीशन होगी तो ही बेनिफिट मिल सकता है।
मान लीजिए आपने कोई भी एग्रीकल्चर लैंड है जो ट्रांसफ़र की यानी सेल कर दी, तो उसके पहले जब तक आपके पास थी दो साल, कम से कम दो साल आपने, यानी जो इंडिविजुअल जिसकी लैंड है या उसके पेरेंट्स या उसका कोई भी फैमिली मेम्बर या कोई हिंदू डिवाइडेड, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की बात कर रहे हैं तो उसका कोई भी मेंबर इस लैंड को यूज़ कर रहा हो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, तो कम से कम दो साल, ये कंडीशन है कि कम से कम दो साल के लिए उसको जो भी है इंडिविजुअल या हिज पेरेंट्स या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली या उसका कोई भी मेंबर एग्रीकल्चर लैंड को कम से कम दो साल है जो ट्रांसफ़र करने से पहले यूज़ कर रहा हो एज अ एग्रीकल्चर पर्पस, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको 54 बी सेक्शन के तहत जो कि कैपिटल गेन का बेनिफिट वो क्लेम कर सकता है। तो चलिए जी नेक्स्ट क्या है, the tax payer should acquire another agriculture land within a period of two year from the transfer date. और एक कंडीशन और है कि बेनिफिट तब भी मिल सकता है कि जिस टाइम उसने अपनी जो ट्रांसफ़र की है उसके बाद दो साल के अंदर अंदर उसको एक एग्रीकल्चर लैंड है जो एक्वायर करनी पड़ेगी, तभी वो कैपिटल गेन का जो बेनिफिट क्लेम कर सकता है। तो चलिए एक बार कंडीशंस दोबारा देख लेते हैं। पहली बात तो वो इंडिविजुअल या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली होना चाहिए। उसके बाद अगर वो रूरल एग्रीकल्चर लैंड है तो उसको ट्रीट ही नहीं करेंगे कैपिटल एसेट में, तो एग्जाम्प्ट हो जाएगा। अगर एग्रीकल्चर लैंड है और वो क्या होना चाहिए, इंडिविजुअल या उसके पेरेंट्स या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कोई भी मेंबर उसको एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज़ कर रहा हो दो साल के लिए, और उसके बाद दो साल के बीच बीच में जब उसने बेची है, दो साल के बीच बीच में अपनी एक खुद अनदर एग्रीकल्चर लैंड खरीदनी होगी, एक्वायर करनी होगी, तो तभी वो फिफ्टी फोर बी के तहत जो कैपिटल गेन का बेनिफिट क्लेम कर सकता है। तो चलिए जी नेक्स्ट इसमें क्या है, what is the agriculture income tax exemption limit under section fifty four B. अगर मान लीजिए वो उस कैटेगरी का बेनिफिट क्लेम करना चाहता है या उस कैटेगरी के अंडर आ रहा है, यानी वो उसने ऊपर वाली कंडीशन सारी फुलफिल कर दी हैं, तो वो एग्जम्पशंस की अमाउंट जो है वो क्लेम करना, क्लेम हो रही है या क्लेम करना चाहता है, तो उसमें से दो कंडीशन रहेंगी, तो उसमें से जो भी होगा वो उसको लोअर जो है एग्जम्प्ट हो जाएगा। तो चलिए पहली कंडीशन क्या है, amount of capital gain arising on transfer of agriculture land. जो उसने एग्रीकल्चर लैंड ट्रांसफ़र की है यानी बेची है, उस पर जो भी कैपिटल गेन अराइज होगा, कैपिटल गेन अराइज होगा, एक तो वो अमाउंट, ठीक है जी। दूसरी अमाउंट कौन सी है, investment in a new agriculture land. साथ ही साथ दो साल के अंदर उसने अगर कोई भी एग्रीकल्चर लैंड पर अगर नई एग्रीकल्चर लैंड ली है उस पर जो इन्वेस्ट किया है, या तो ये, और या फिर क्या होगा, amount deposit in capital gain deposit account, या तो उसने capital gain deposit account scheme में डिपॉजिट करवाया है, यानी दोनों में से कोई एक कंडीशन दे रखी होगी। तो दोनों कंडीशन में जो भी लोअर होगा वो हमारा क्या होगा, एग्जम्पशन मिल जाएगी। तो चलिए जी एक क्वेश्चन भी दे रखा है, इसमें डिस्कस करते हैं। Let's say you sold an agriculture land April 2017 में पच्चीस लाख बीस हज़ार की कोई आपने एक एग्रीकल्चर लैंड सोल्ड की है और long term capital gain arise हुआ on the transfer of the land amount कितना, हमने ये अमाउंट पकड़नी है। तो उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो ट्रांसफ़र करने पे कितना अराइज हुआ, आठ लाख चालीस हज़ार। ठीक है जी, दिसंबर 2017 में दो साल के बीच बीच में आपने एक अनदर एग्रीकल्चर लैंड खरीद ली पाँच लाख की, तो दोनों में से लोअर कौन हुआ, पाँच लाख, पाँच लाख लोअर हुआ तो पाँच लाख आपको क्या मिल जाएगी, एग्जम्पशन मिल जाएगी। तो देखिए जी इसमें भी सेम ही कर रखा है, एक तो long term capital gain transfer arising इतना हुआ, तो उसके बाद पाँच लाख जो कि है एक अलग से एग्रीकल्चर लैंड खरीदी पाँच लाख की, दोनों में से लोअर कौन है पाँच लाख, तो वो क्या हो जाएगा पाँच लाख एग्जम्पशन मिल जाएगी, तो बचेगा कितना पाँच लाख एग्जम्पशन मिलने के बाद taxable long term capital gain कितना टैक्सेबल रहेगा, तीन लाख चालीस हज़ार। तो चलिए जी उसके बाद नेक्स्ट है, इसमें हमने देख ही लिया कि उसका कैपिटल गेन है राइज हुआ आठ लाख चालीस हज़ार, पाँच लाख इतना, एग्जम्पशन इतनी मिलेगी। तो अभी नेक्स्ट ये बात याद रखने वाली है, also in case if tax payer purchase a new agriculture land just to claim exemption. अगर हाँ इसमें देखिए अगर कोई ये टैक्स पेयर चाहता है कि मैं एग्जम्पशन क्लेम कर लूँ फिफ्टी फोर बी के अंडर, तो उसने साथ ही साथ कोई एक परचेज लैंड कर ली, एग्रीकल्चर जो है एक लैंड परचेज कर ली, तो सब्सिक्वेंटली उसने तीन साल के अंदर अंदर बेच दिया, तो इस केस में क्या होगा, जो भी उसको बेनिफिट मिला था फिफ्टी फोर बी सेक्शन के अंडर वो वापस ले लिया जाएगा। यानी कुछ टैक्स पेयर क्या करते हैं कि वो एक एग्रीकल्चर लैंड बेची तो दो साल के अंदर अंदर खरीदी, तो ताकि हम इसका क्लेम ले सके, फिफ्टी फोर बी सेक्शन का एग्जम्पशन का क्लेम ले सकें। तो उसमें क्या है, अगर कम से कम तीन साल में आपने उसको दोबारा से क्या है ट्रांसफ़र नहीं करना, यानी सेल सेल नहीं करना है। अगर सेल करते हो तो वो आपका क्लेम है विड्रॉ हो जाएगा, वापस ले लिया जाएगा। तो अभी next, how to show agriculture income in I T R one. क्या I T R one में आप एग्रीकल्चर इनकम शो करते हो? अगर तो आपकी एग्रीकल्चर जो इनकम है पाँच हज़ार तक है यानी एग्जम्प्टेड है, तो आप उसको I T R one में फिल कर सकते हो। अदरवाइज इसकी लिमिट एक्सीड करेगी तो वो I T R to में आपको फिल करना पड़ेगा। तो चलिए जी कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। हाउ मच एग्रीकल्चर, जो ऊपर पढ़ के आए हैं उसी के बेस पर ही हैं। How much agriculture income is tax free, हमने अभी पढ़ा था पाँच हज़ार तक टैक्स फ्री है, अगर इसके ऊपर होगा एग्जम्प्टेड होगी, अगर इसके बाद जाएगी तो मतलब वो अगर ओनली सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, अगर agriculture only source of income नहीं है तो इस पर जो भी एक्स्ट्रा बनेगा वो टैक्स स्लैब्स रेट के अकॉर्डिंग इस पर टैक्सेबल रहेगा। How is agriculture income calculate, जो है एग्रीकल्चर इनकम कैलकुलेट कैसे करेंगे, जितना उस पर मतलब इनकम हुई और एक्सपेंसेस माइनस कर दो तो एग्रीकल्चर इनकम बनेगी। तो what are the what are kinds of agriculture income, agriculture income कौन कौन सी हम काउंट करते हैं ये भी हम पढ़ के आए हैं। एग्रीकल्चर इनकम, एग्री हमारी कोई इंडिया में एग्रीकल्चर लैंड है उससे कोई रेंट रिसीव कर रहे हैं तो एग्रीकल्चर इनकम होगी, या फिर एग्रीकल्चर हमने कुछ एग्रीकल्चर से कुछ प्रोड्यूस किया उसकी हमने मार्केट में सेल की उससे इनकम हुई तो हमारी एग्रीकल्चर इनकम मानी जाएगी। और income derive from the farm building required for the agriculture purpose, हाँ जी ठीक है जी, इसमें देखिए एग्रीकल्चर पर्पस के लिए हमने कुछ फार्म हाउस या बिल्डिंग या नर्सरी वगैरह से कुछ ड्राइव किया उससे इनकम हुई तो वो भी हमारी एग्रीकल्चर इनकम काउंट होगी। तो चलिए जी, what is a part partly partially agriculture income क्या होगी, तो पार्शली जो है पार्टली जो एग्रीकल्चर इनकम क्या होगी, तो पार्शियल एग्रीकल्चर इनकम जो है assessees growing agriculture produce, agriculture produce करने के लिए करता है, यूज देम। हाँ जी, इसमें सीधा सीधा देखिए जी मतलब क्या है, partially agriculture income partly agriculture income मतलब हो गया कुछ एग्रीकल्चर इनकम काउंट होगी और कुछ नॉन एग्रीकल्चर इनकम काउंट होगी। वो किस केस में होगा ये देखते हैं, उसने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ग्रोइंग किया कुछ ना कुछ, ठीक है जी, उसको फिर उसने कैसे यूज़ किया देखिए जी, मैंने किसी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए उसे as a raw material use कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा, इनकम जो आएगी वो कुछ एग्रीकल्चर इनकम होगी और कुछ नॉन एग्रीकल्चर इनकम होगी। तो उसके बाद what if agriculture activities are carried on urban land, क्या एग्रीकल्चर कैरी जो एक्टिविटीज़ हैं वो अर्बन लैंड पर भी कैरी होंगी। सेम जैसे एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर डिस्कस किया है वैसा ही अर्बन लैंड के एग्रीकल्चर के ऊपर भी यही चलेगा, ठीक है जी। उसके बाद will income from animal husbandry considered as agriculture income, जो एनिमल हस्बेंड्री की इनकम होगी वो एग्रीकल्चर इनकम काउंट नहीं होगी, ठीक है जी। How to calculate tax on agriculture income, ये भी हमने डिस्कस किया था। Agriculture income plus non agriculture income दोनों को प्लस कर दो और उसका टैक्स बना दो। उसके बाद जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है और नेट एग्रीकल्चर इनकम है दोनों का प्लस कर दो, इसका टैक्स बना दो, इसको स्टेप थ्री बोल देंगे। तो उसके बाद ऑन स्टेप थ्री, हाँ जी, इसका टैक्स यानी स्टेप थ्री का टैक्स निकाला हुआ है, एक तो टैक्स इसका निकल गया, एक फोर पॉइंट में निकल गया, तो दोनों का माइनस करने के बाद जो भी आएगा आपका क्या रहेगा, टैक्सेबल रहेगा। तो उसके बाद आपको एक रिबेट मिलेगी, वो सब्ट्रैक्ट कर दोगे एट्टी सेवन ए के अंडर, फिर जो भी है सरचार्ज या हेल्थ अगर एप्लीकेबल है फिर एड हेल्थ सेस आप लगा सकते हो। उसके बाद agriculture is agriculture income wholly exempt from income tax, क्या एग्रीकल्चर इनकम जो है पूरी की पूरी Income Tax एग्जम्प्टेड है? नहीं है जी, हम पढ़ के आए हैं। अग, इसमें क्या है, पाँच हज़ार से अगर कम आपकी एग्रीकल्चर इनकम है तो मतलब एग्जम्प्ट है। उसके बाद आपका क्या होगा, total income excluding agriculture income is less, जो भी है बेसिक एग्जम्पशन लिमिट मिलेगी, उसके बाद जितना भी बनेगा आपका क्या होगा, एज ए टैक्सेबल काउंट होगा। तो चलिए जी, what is not considered as agriculture income in India, यानी इंडिया में एग्रीकल्चर इनकम में कंसीडर नहीं करते, यानी इसको एग्रीकल्चर इनकम नहीं माना जाता। कौन कौन सी, एक तो लाइव स्टॉक्स की ब्रीडिंग हो गई, डेयरी फार्मिंग हो गया, फिशरीज हो गया, पोल्ट्री फार्मिंग को एग्रीकल्चर इनकम नहीं माना जाता। तो चलिए जी next, what is section 54 B of the income tax act 1961। 54 B हमने अभी पढ़ा था, किसके लिए था, कैपिटल गेन में बेनिफिट क्लेम करने के लिए हमें ये सेक्शन रहता है 54 बी, जो कि एग्रीकल्चर लैंड से रिलेटेड रहता है। तो चलिए जी, ये इंडिविजुअल और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली को इसका बेनिफिट मिलता है। Is selling urban agriculture land and purchase, अभी देखिए एक क्वेश्चन सा बना दिया, इफ इंडिविजुअल और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली अगर अर्बन एग्रीकल्चर लैंड बेचते हैं और उसकी जगह में कोई rural agriculture within two years में मतलब ट्रांसफ़र जो बेची उसके आने वाले दो साल में मतलब वो कोई भी एग्रीकल्चर या रूरल एग्रीकल्चर लैंड खरीद लेते हैं तो एग्जम्पशंस उनको मिलती है। जो भी लोअर हमने पढ़ा था कि जो भी लोअर केस रहेगा, एक तो जो अराइजिंग होगी capital gain, long term capital gain का जो अराइजिंग होगा, और दूसरा जितना का हमने परचेज किया, ठीक है जी। तो ये हमारा रहा एग्रीकल्चर इनकम। तो अच्छे से पढ़ना है और थैंक्स।